Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम european union के बारे में पढ़ेंगे। european union क्या है, european union की पावर्स क्या है, क्या चैलेंजेस है european union के सामने, जितने भी सवाल आपके मन में हैं सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। जी हाँ, इस वीडियो में हम कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से european union को समझने वाले हैं। दूसरी बात, ये पहली बात थी। दूसरी बात क्या है, देखो टॉपिक से कनेक्ट करो, alternative centres of power. US की हेजेमनी है, हमें पता है। अब यूएस की हेजेमनी खत्म भी होगी ना, तो जो न्यू सेंटर्स ऑफ पावर है, alternative centres of power है, वो कौन हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं, वो सारी चीजें आप इस वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। अब देखिए, अगर हम स्टार्ट करते हैं कि european union, तो the name itself is explanatory कि यूरोप जो है, तो यूरोप के नेशंस ने मिलकर जो यूनियन बनाई है वो european union हो गई है, ठीक। तो european union वो हो गई है। अब मैं आपको कुछ कुछ डायमेंशन दिखाते चलूंगा, कुछ कुछ फैक्ट्स देते चलूंगा, तो उन्हें आप क्या करते चलना, याद रखते चलना, लिखते चलना, क्योंकि जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। एट प्रेजेंट 27 मेंबर्स, ठीक है, 27 मेंबर्स हैं किस चीज के, european union के, मतलब 27 मेंबर स्टेट्स हैं, ठीक है। 28 थे, रिसेंटली एक मेंबर ने एग्जिट किया, रिसेंटली मतलब 2020 में एक मेंबर बाहर निकल गया है। कौन था वो? ब्रिटेन। और ब्रिटेन का बाहर निकलना एक बड़ा सेटबैक रहा है european union के लिए। साथ ही साथ में वो बहुत चर्चा में भी था, ब्रेक्सिट। अब ध्यान आया, ब्रेक्सिट सुना होगा ना आपने, तो ब्रेक्सिट क्या है? ब्रिटेन प्लस एक्सिट, ठीक है। तो ब्रिटेन ने जब एक्सिट करा कहां से? european union से, तो ब्रिटेन का जो एक्सिट था, ठीक है, उसे ही ब्रेक्सिट कहा गया है, ठीक। तो वो ब्रेक्सिट वो हो गया। अब 27 मेंबर्स हैं, ब्रिटेन बाहर निकल गया european union से। क्यों निकला, कैसे निकला, तो लास्ट में थोड़ा सा उस पर भी डिस्कशन कर लेंगे हम, ठीक है। ये हो गया। अब हम बात करते हैं कि ये बना कैसे सर, european union क्यों बना। तो क्या होता है कि आप देखोगे तो एक समय पे यूरोप का दबदबा था, आज भी है। जैसे आप देखोगे, मैं आपको बताता हूँ यूरोसेंट्रिक चीजें, तो यूरोप का क्या है, दबदबा रहा पहले और बहुत ज्यादा रहा है। अब आज देखोगे तो आज तो alternative centres of power में आप पढ़ोगे चाइना आ गया, इंडिया आ गया, रशिया आ गया। लेकिन एक समय था जब यूएस भी कुछ भी नहीं लगता था, सिर्फ यूरोप, और यूरोप में भी ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, बड़े-बड़े दिग्गज देश हुआ करते थे। आज भी है, लेकिन आज उनकी वो जो दिग्गजता है ना, वो कम हो गई है, ठीक है। तो क्या होता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो होता है, ठीक है, end of second world war क्या होता है, तो end of second world war होते होते एक तरह से यूरोप जो है पूरा का पूरा यूरोप खोखला हो जाता है। खोखला क्यों हो जाता? तो वॉर जो थी ना, उस वॉर ने उनकी सारी की सारी प्रॉस्पेरिटी, सारे का सारा जो कह सकते हैं ग्रैंड्योर था, उसको खत्म कर दिया, ठीक है। तो end of second world war, end of second world war के बाद में क्या होता है कि जो यूरोप्स लीडर है, they grappled with the question of Europe. तो उनके सामने एक सवाल था कि यूरोप का क्या होगा। अब अगर आप देखोगे तो ज्योग्राफिकल एरिया को इतना बड़ा नहीं है यूरोप का, ठीक है, सारे मतलब हर एक देश को अलग अलग देखोगे तो छोटे छोटे हमारे स्टेट्स के बराबर हैं। नो डाउट उनमें पोटेंशियल बहुत है। आज भी वो क्या है कि आप देखोगे तो हमारे स्टेट्स हैं, कुछ स्टेट्स उनसे छोटे होंगे, उत्तर प्रदेश से छोटे होंगे बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज, लेकिन उनकी इकोनॉमी, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, उनकी पावर जो है तो वो कंट्री को टक्कर देती है हमारी, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है, उसी तरह से हम समझेंगे ना, तो जो यूरोप एक समय में इतना भव्य था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर आते आते क्या है कि वो पूरी तरह से क्या हो गया, खत्म हो गया, खोखला हो गया। तो जो यूरोप के लीडर थे ना, जैसे विंस्टन चर्चिल हो गए, तो अगर आप european union की बात करते हो तो विंस्टन चर्चिल ने ही आइडिया दिया था कि जिस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, we should go for the United States of Europe. Winston Churchill जब प्राइम मिनिस्टर थे ब्रिटेन के, तो उन्होंने एक यूनिवर्सिटी में अपने लेक्चर में इस बात को जिक्र किया था कि हमें क्या बनाना चाहिए, कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ यूरोप बनाना चाहिए। आया समझ में? तो आइडिया मतलब वहां से निकल के आया ऐसा। क्या हो रहा है, तो यूरोप के लीडर के सामने they grappled with the question of Europe के आखिर यूरोप का क्या होगा अब, ठीक है, यूरोप को कैसे समझेंगे हम, यूरोप का क्या होगा, तो ये उनके सामने सवाल था। अब क्या हुआ, अब मतलब इसी सवाल को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि the second world war shattered many of the assumptions and structures on which the European states had based their relations. अब क्या देखो, दो रास्ते थे, एक तो क्या है कि जो अपनी पुरानी राइवलरी, आप देखोगे ना तो यूरोप जगह छोटी है लेकिन विस्फोटक बहुत ज्यादा है, वो भी कैसे, तो उसमें आप देखोगे फ्रांस और जो फ्रांस और जर्मनी उनकी नहीं बन रही है, ठीक है, फ्रांस जर्मनी की बन रही है, और अलग अलग इस तरह से जो छोटे बाल्कन रीजन है वहां पर छोटे छोटे देश लड़के मरे जा रहे हैं, ठीक, तो वो समस्याएं थी। अब उनके पास दो ऑप्शन थे कि either you can continue with that rivalry और वर्ल्ड वॉर थ्री में समझेंगे, और दूसरा यह था कि राइवलरी खत्म करके हम हमारे भविष्य के बारे में सोचें, we should think about the question of Europe, ठीक, ये हो गया। In 1945 the European states confronted ruin of their economies and and the destruction of the assumption and structure on which Europe had been founded. तो जो यूरोप जिस uh, कह सकते हैं फाउंडेशन पे बेस्ड था, जो अजम्पशंस थे कि हाँ भव्यता है यूरोप में, प्रॉस्पेरिटी है यूरोप में, वो सब कुछ खत्म हो गया था। कारण वॉर। देखो, वॉर नेवर ब्रिंग्स पीस, इस चीज को ध्यान रखना कि war never brings peace, but if you are desiring for peace then you should be prepared for war. शांति के लिए लड़ा जाता ना, यहाँ जो देश आपस में लड़ रहे थे वो क्या सोच रहे थे कि लड़ेंगे तब शांति आ जाएगी, लेकिन अल्टीमेटली हुआ क्या, तो on the face of it it looks like that you you have achieved peace, लड़के खत्म कर दिया, शांति हो गई है, लेकिन वो लड़ाई के पीछे आप जो डिस्ट्रक्शन, ठीक है, जो पॉवर्टी कह सकते हैं, जो अंडर डेवलपमेंट छोड़ के जाते हो ना, उसके घाव बहुत गहरे रहते हैं। तो वॉर नेवर ब्रिंग्स पीस, लेकिन डिलेमा यही है कि if you are willing for peace you have to take the route of war, ठीक। Coming back to the topic, तो यहाँ पे ये चीजें समझ में आई आपको इतना क्या हुआ। फिर उसके बाद आगे अगर जैसे हम देखते हैं तो the second world war shattered many of the assumptions and structures on which European states had based their relations, ठीक है, और उन्होंने भी इस चीज को एहसास किया, उन्होंने इस चीज को माना कि हाँ हमारा अगर डिक्लाइन हुआ है तो वॉर के कारण ही हुआ है, लेकिन ऑप्टिमिस्टिक रहना होगा, आगे के बारे में सोचना होगा। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, जैसे अगर आप देखते हैं 1945 में, उसके बाद में सवाल यह था कि अब कैसे यूरोप को रिबिल्ड किया जाए। तो European integration after 1945 was aided by the cold war. अब क्या होता है कि मैंने बताया ना, हेजेमनी जो है तो वो आप पिछले चैप्टर में पढ़ के आओ, किसी एक की हमेशा नहीं रहेगी। यहाँ पे आप यूरोप की, ब्रिटेन की हेजेमनी देख रहे हो, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर आते आते वो हेजेमनी खत्म हो गई है।
अब वर्ल्ड स्टेज पे कौन आ गया था? यूएस, ठीक है। और यूएस का आना और एक तरह से वर्ल्ड का दो ब्लॉक्स में डिवाइड होना। यूएस स्टेज पे आया था लेकिन यूएस अकेला नहीं था, यहाँ पे स्टेज पे समय दो लोग थे। रशिया भी जो था अंडर स्टालिन, आप देखोगे तो कम्युनिज्म जो आइडियोलॉजी है और फिर उसके बाद में एक पूरा का पूरा सिस्टम जो है पैरेलल वो क्रिएट हो रहा था, ठीक है। तो वर्ल्ड स्टेज पे अब क्या है, दो प्लेयर्स थे, वर्ल्ड दो ब्लॉक्स में डिवाइड हो गया, कोल्ड वॉर वाला एरा आ गया। तो यहाँ पे आपको समझना, कोल्ड वॉर वाले एरा में यूरोपियन इंटीग्रेशन स्टार्ट होता है। अब कोल्ड वॉर वाले पीरियड में यूरोपियन इंटीग्रेशन स्टार्ट होता तो यूरोपियन इंटीग्रेशन भी इतना आसान नहीं, क्योंकि उस समय में स्थिति क्या थी, उस समय में स्थिति यह थी कि यूरोप भी डिवाइडेड था। जैसे ईस्टर्न यूरोप ईस्टर्न ब्लॉक के साथ जा चुका था, सोवियत ब्लॉक, वेस्टर्न यूरोप जो था वो अमेरिका की तरफ ज्यादा टिल्टेड था। खैर ये कहीं ना कहीं लोगों को समझ में आया कि हमें यूरोप को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है, तभी यूरोप बच पाएगा। तो जो लीडर्स थे उन्होंने एक समझदारी काम ये करा, उन्होंने बोला कि अपनी जो ओल्ड राइवलरी है उसको छोड़ के हम यूरोप के इंटीग्रेशन की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, ठीक है। तो वो कैसे होगा, तो देखो European integration of 1945 was aided by cold war. अब कोल्ड वॉर का टाइम पीरियड था तो ईस्टर्न यूरोप के बारे में सोवियत ब्लॉक ने सोचा, वेस्टर्न यूरोप के बारे में किसने सोचा, अमेरिका ने सोचा। तो America extended massive financial help for reviving Europe's economy, ठीक है। The US also created a new collective security structure under NATO. तो नेटो का बनना 49, ठीक है, वो हो गया 1949 नेटो का बनना हो गया। उससे पहले जैसे देखोगे तो फाइनेंशियल हेल्प जो प्रोवाइड करी थी ना उसको क्या कहा जाता है, मार्शल प्लान कहा जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे अमेरिकन स्टेट सेक्रेटरी जो थे, ठीक है, अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो थे जॉर्ज मार्शल। तो आपको एक और चीज बताता हूं, हाँ, चैप्टर वन में आपने टर्मेंस हैरी टर्मेन डॉक्ट्रिन के बारे में पढ़ा था ना, which talked about the containment of communism. उन्होंने कम्युनिज्म को रोकने के लिए वेस्टर्न यूरोप की मदद ली। वेस्टर्न यूरोप को क्या किया, फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करी। तो वो जो फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करी वो जॉर्ज मार्शल जो उस समय पे आ, कह सकते हैं कि अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, तो उनके नाम के अंडर में मार्शल प्लान आया। मार्शल प्लान जो था तो उसने फाइनेंशियल हेल्प दी वेस्टर्न यूरोप की रीबिल्डिंग के लिए। ये सारी चीजें हो रही थी। फिर क्या होता है, अब जब वेस्टर्न यूरोप की रीबिल्डिंग हो रही थी ना, तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश होती है। तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ, देखो european union तब स्टैब्लिश नहीं हुआ, अभी आप आगे पढ़ोगे european union तो फाइनली 1992 में बनता है, लेकिन उसके पहले से ही यूरोप को इंटीग्रेट करने की बात की जा रही थी, ठीक है, प्रयास किए जा रहे थे। तो ये भी प्रयास ही है ना यूरोप को इंटीग्रेट करने के। तो क्या बनाया गया, the organisation for European Economic Cooperation was established in 1948 to channel aid to the West European states. तो जो वेस्ट यूरोपियन स्टेट्स थे, फ्रांस, पोर्तुगल, जर्मनी, इन सारे स्टेट्स को बेहतर तरीके से ग्रो करवाने के लिए, ठीक है, इनके डेवलपमेंट को एड करने के लिए क्या है, यूरोपियन इकोनॉमिक कॉपरेशन जो है, ठीक है, organisation for European Economic Cooperation, इसे एस्टैब्लिश किया गया। It became a forum where the Western European states began to cooperate on trade and economic issues. अब देखो आप नेक्स्ट वीडियो में जब वो पढ़ोगे ना टाइमलाइन ऑफ यूरोपियन इंटीग्रेशन, तो वहां पे आपको ट्रीटी और ट्रीटी के साथ में क्या बना क्या नहीं बना वो सारे नाम याद हो जाएंगे। अभी यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम उतने सारे अलग अलग जो ऑर्गेनाइजेशंस बने ना, जैसे आप देखोगे यूरोटॉम वगैरह जो सारी चीजें वो नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। वो हम क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में जो टाइमलाइन पढ़ेंगे तो उसमें सिर्फ डेट पढ़ना है और इवेंट पढ़ना है, जोड़ के दूंगा उनको मैं, ठीक है, तो वो वहां हम पढ़ेंगे। बाकी इस तरह से क्या बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन बनती है। सीधे स्टार्टिंग में european union नहीं बना था, ये पॉइंट ध्यान रखना। यूरोपियन ऐसा नहीं कि अगले दिन बस 1945 में 1946 में उन्होंने तय कर लिया european union बनाएंगे, वो एक इवेंट है, ठीक है, ग्रेजुअली फॉर्मेशन होता है, तो ग्रेजुअल फॉर्मेशन हम समझेंगे, ठीक है, वो नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो इस तरह से क्या होता है कि ये सबसे पहले आप जैसे देखोगे तो इकोनॉमिक रिकवरी पे फोकस किया, ठीक है। अमेरिकन एड जो थी, तो जॉर्ज मार्शल जो थे, मतलब मार्शल प्लान जो आया, तो वहां से फोकस किया गया किस चीज पे, मार्शल मार्शल प्लान से फोकस किया गया यूरोपियन इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन पे, ठीक है। यूरोपियन इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन, ये जो organisation for economic European economic corporation बनाई वहां से, ठीक। The Council of Europe was established in 1949 for political cooperation. फिर क्या एक काउंसिल ऑफ यूरोप भी बनाई गई, अभी european union नहीं बनी है, 1949 में काउंसिल ऑफ यूरोप बनाया गया ताकि पॉलिटिकल कॉपरेशन भी इंश्योर किया जाए, ठीक है, पॉलिटिकल कॉपरेशन भी इंश्योर किया जाए। और फिर धीरे धीरे क्या है, कुछ देशों ने मिलकर, जैसे छह देश थे तो उन छह देशों ने मिलकर क्या किया, थोड़ा सा आप जैसे देखोगे तो अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज किया, थोड़ा पॉलिटिकल इंटीग्रेशन देखने को मिलता है। The European Economic Community was established in 1957। तो 1957 में क्या होता है, यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी को स्टैब्लिश करते हैं वो। तो ये यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी जो है, ठीक है, ईईसी जो है, तो ईईसी जो स्टैब्लिश होता है ये ग्रेटर इकोनॉमिक कोऑपरेशन पे फोकस करता है। Fine, this process acquired a political dimension with the creation of European Parliament. अब क्या होता है, इसी टाइम पीरियड में यूरोपियन पार्लियामेंट बनाई जाती है। यूरोपियन पार्लियामेंट मतलब क्या है कि जो जो आ, कह सकते हैं कि ओईईसी के मेंबर थे, ठीक है, एक एक और ऑर्गेनाइजेशन बनी थी European European Coal and Steel Corporation, तो उसके जो मेंबर्स थे तो वो इकोनॉमिक कॉपरेशन के साथ साथ पॉलिटिकल कॉपरेशन में भी बिलीव करने लगे। यूरोपियन पार्लियामेंट बन गई, ठीक है, यूरोपियन पार्लियामेंट बन गई। उसके बाद में क्या थी, collapse of the Soviet bloc put Europe on fast track and resulted in the establishment of the European Union in 1992, ठीक है। तो यहां पे जैसे आप देखेंगे Maastricht Maastricht treaty, treaty of Maastricht जो है नीदरलैंड्स में है ना, मैस्ट्रिक सिटी, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे एक ट्रीटी साइन की जाती है, ठीक है, treaty of Maastricht, treaty of Maastricht, treaty of Maastricht. तो ये ट्रीटी ऑफ मैस्ट्रिक जो साइन करते हैं ये कहां पे साइन की जाती है, ट्रीटी ऑफ मैस्ट्रिक साइन की जाती है मैस्ट्रिक में, नीदरलैंड में। और उस ट्रीटी के अकॉर्डिंग क्या होता है, european union बनाई जाती है। तो समझ रहे हो क्या हो रहा है कि आप देखेंगे तो 1946, 48, 49 उस टाइम पीरियड से धीरे धीरे 52 में कुछ कॉपरेशन होता है, 57 में कुछ कॉपरेशन होता है, ठीक है। तो ऐसे Over the period of time एक एक दो दो ट्रीटी साइन करते हुए कॉपरेशन के थ्रू ट्रीटी ऑफ पेरिस एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। अल्टीमेटली 1992 में ट्रीटी ऑफ मैस्ट्रिक्ट साइन की जाती है, कहां पे? नीदरलैंड में, और उससे यह तय किया जाता है कि हम एक european union बनाएंगे। ठीक है, तो फॉर्मली european union 1992 में बना फॉर्मली, फाइन। उसके पहले प्रयास किए गए यूरोपियन पार्लियामेंट, इकोनॉमिक कॉपरेशन के लिए अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस, एटॉमिक कॉपरेशन के लिए, जब भी आप Next Video में पढ़ेंगे यूरोटॉम वगैरह, ये सारी चीजें बनाई है, तो वो टाइमलाइन हम Next Video में पढ़ेंगे। बाकी मैंने आपको एक मोटा माटी थीम बताई कि किस तरह से over the period over the period of time gradual cooperation देखने को मिला है। अब ये जो european union बनाया गया था ट्रीटी ऑफ मैस्ट्रिक्ट के अंडर में 1992 में, तो दी इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? The foundation was thus laid for the common foreign and security policy, cooperation on justice and home affairs and the creation of single currency which is euro. तो इन सारी चीजों पे फोकस किया गया। कब इन सारी चीजों पे फोकस किया गया? 1992 में, जब अल्टीमेटली european union के लिए ट्रीटी साइन की गई ट्रीटी ऑफ मैस्ट्रिक्ट में। ठीक है, अब क्या है दी european union फ्लैग, तो इस तरह से european union फ्लैग बनाया गया। फ्लैग में जैसे आप देखोगे तो क्या है, 12 स्टार्स हैं और जो सर्कल बना रहे हैं तो सॉलिडेरिटी को दर्शाते हैं कि हाँ 12 एक लकी नंबर हो गया मतलब एक तरह से। ठीक है, तो 12 जो है तो it is a symbol of perfection, completeness and unity according to the western culture. तो उस तरह से क्या है आपको देखने को मिलेगा कि ब्लू कलर और 12 स्टार के साथ में मैप बनाया गया, मतलब फ्लैग बनाया गया है, ये फ्लैग बनाया गया। ऐसी ही करेंसी भी है, यूरोपियन करेंसी क्या है, तो european union की करेंसी जो है वो है यूरो। अब जितने भी मेंबर है, आज 27 मेंबर है, तो सारे 27 मेंबर के पास के यहाँ यूरो नहीं चलता है। ठीक है, कुछ स्टेट्स जो है तो वो यूरो को अडॉप्ट नहीं करते हैं, लेकिन मेजर जो देखेंगे तो लगभग लगभग 19 स्टेट्स जो हैं, मतलब 19 मेंबर स्टेट जो हैं वो यूरो को करेंसी मान के चलते हैं, कॉमन करेंसी है वहां पे आपको, कॉमन करेंसी, कॉमन वीजा वगैरह ये सारी चीजें भी रहती है, अभी और पढ़ेंगे हम इसके बारे में। ठीक है, ये हो गया। तो इस तरह से आपको ये मेंबर्स समझ में आएंगे। अब ये मेंबर्स को जैसे अगर आप देखोगे ना तो ब्लू कलर में जो दिख रहे थे ओल्डर मेंबर है, मतलब ये 1992 मतलब 2004 के पहले पहले के, और 2004 में एक बार मेजर एडिशन होता है मेंबर्स का, तो उसमें ये जो एक समय पे यूएसएसआर का पार्ट थे, एस्टोनिया, लातविया, लुथेनिया, ये भी european union का पार्ट बन जाते हैं 2004 में। 2004 में कुछ देश जो है ज्वाइन करते हैं european union को, मतलब नंबर ऑफ कंट्रीज जो रहते हैं ज्यादा रहता है, आई गेस 10 नेशंस इस तरह से ज्वाइन करते हैं, तो वो पूरा एक european union बनता है। तो ये आपके एनसीईआरटी का मैप ऐसे समझ लो। अब देखो इसमें कुछ कुछ सुधार करते चलना, मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया है। ब्रिटेन ने क्या है, european union को छोड़ दिया है, तो ब्रिटेन बाहर है european union से। ठीक है, ब्रिटेन बाहर है european union से, तो ब्रिटेन और ये ऊपर का आइलैंड का ये पार्ट, इतना पार्ट बाहर है european union से, तो इसको हम क्या कर देते हैं, इसको शीट कर देते हैं। फाइन, ये ध्यान रखना, ब्रिटेन यूरोप एग्जिट कर गया तो ब्रेक्सिट है वो। ठीक, फिर क्या है, European Union evolved over time from an economic union to increasingly political one. कैसे? तो European Union has started to act more as a nation state. पूरे के पूरे अलग अलग स्टेट्स हैं, उसमें अलग अलग कंट्रीज हैं, लेकिन वो सब मिलके एक सुपर नेशनल स्ट्रक्चर की तरह काम करने लगे हैं। ठीक है, एक नेशन स्टेट की तरह काम करने लगे हैं। While the attempts to have a constitution for the European Union have failed, it has its own flag, anthem, founding date and currency. देखो एक बार प्रयास ये भी किया गया था, I guess थ्री में कि क्या किया जाए, कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया जाए पूरे european union के मेंबर स्टेट्स के लिए, लेकिन वो अटेम्प्ट फेल हो गया। इसका मतलब ये नहीं कि european union ही फेल हो गया, लेकिन फिर भी european union का बहुत कुछ कॉमन में एक नेशन स्टेट की तरह वो काम करता है। जैसे आप देखोगे तो फ्लैग कॉमन हो गया, उनका एंथम कॉमन हो गया, फाउंडिंग डेट हो गई, करेंसी हो गई है। तो ये चीज दर्शाती है यूरो जो एक पावरफुल करेंसी क्यों है इतनी, क्योंकि इतने सारे यूरोपियन देश जो हैं जो कि रिलेटिवली डेवलप्ड स्टेट्स की कैटेगरी में आते हैं, उन सबने मिलके अपने कह सकते हैं सॉवरेनिटी को एक साथ लाके अपने इकोनॉमिक रिसोर्सेज को पुल अप करके एक पावरफुल करेंसी बनाई है जो है यूरो। ठीक, फिर क्या है, it has also some form of common foreign and security policies in dealing with other nations. तो कभी-कभी क्या होता है, जैसे आप देखोगे इंडिया european union समिट होता है, ठीक है, इंडिया और european union समिट हो रहा है, तो समझना यहाँ पे क्या होता है कि कुछ कॉमन फॉरेन पॉलिसी भी है कि हम एक एक देश के साथ में जाके क्या कर रहे हैं, डील नहीं कर रहे हैं, हम european union के साथ सीधे डील कर रहे हैं, तो उतने सारे देश हमारे साथ उस एग्रीमेंट में बन गए। आगे समझ में, तो over the period of time क्या है, जो एक इकोनॉमिक यूनियन बना था वो इकोनॉमिक यूनियन एक पॉलिटिकल वर्ल्ड में कन्वर्ट हो गया, और these are the facts substantiating that. ठीक है, तो ये फैक्ट्स हैं जो उस चीज को सब्सटैंशिएट कर रहे हैं। आगे क्या है, The European Union has tried to expand area of cooperation while acquiring new member, especially from the erstwhile Soviet bloc. तो european union ने क्या किया, over the period of time अपने आप को एक्सपेंड भी किया है। तो मैंने जैसे बताया क्या कि जो सोवियत यूनियन के मेंबर्स थे, सोवियत यूनियन के मेंबर ये Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Czech Republic, Hungary, ये जो किसके सोवियत सैटेलाइट हुआ करते थे एक समय पे, कम्युनिस्ट नेशन हुआ करते थे, ठीक है, उन सबको भी अपने साथ ले लिया। तो ये सिग्निफिकेंस दर्शाता है कि european union अपने आप को एक्सपेंड कर रहा है और एक्सपेंड करने के साथ साथ में उसकी वैल्यू को दर्शाता है वो, ठीक है। The process has not proved easy for the people in many countries are not in very enthusiastic and in giving the EU powers that were exercised by government of their country. क्या होता है देखो, अब ये जो इस तरह से इंटीग्रेशन हो रहा है ना european union का, तो हम देख रहे हैं हाँ european union बड़ा हो रहा है, लेकिन वो हमेशा उतना इजी भी नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि एट टाइम्स मान लो अब जैसे क्या हो रहा है कि पोलैंड जो है या फिर चेक रिपब्लिक की हम बात कर रहे हैं, तो चेक रिपब्लिक जब european union का पार्ट बन रहा है ना, तो जरूरी नहीं कि यहाँ के लोग खुश होंगे, यहाँ के लोग प्रोटेस्ट भी कर सकते हैं ना उस चीज को, यहाँ के लोग क्या कर सकते हैं, प्रोटेस्ट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि एट टाइम्स रेजिस्टेंस भी देखने को मिला है, लेकिन european union जो है तो European Union is the reality. और रियलिटी क्या है कि रियलिटी ये है कि बहुत सारे वेस्टर्न यूरोपियन और ईस्टर्न यूरोपियन नेशंस जो है वो पार्ट है, सब मिलके एक सुपर नेशनल स्ट्रक्चर की तरह काम करते हैं, ठीक है। There are also reservations about including some new countries within EU. अब देखो प्रॉब्लम्स रहती है european union में, एक प्रॉब्लम ये भी रही है कि european union में क्या होता है, european union में जो नए मेंबर्स को एड ऑन किया जाता है तो उसमें कुछ पुराने मेंबर्स को दिक्कत भी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताता हूं आपको क्या हो रहा है कि आप देखोगे कि इधर से जो ईस्टर्न यूरोपियन नेशंस थे ये 2004 में ज्वाइन करते हैं, Poland, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Romania, ठीक है, ये सारे देश 2004 में ज्वाइन करते हैं, एस्टोनिया, लातविया, लुथेनिया। तो जो वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस थे जैसे जर्मनी हो गया, ठीक है, फ्रांस हो गया, बेल्जियम हो गया, स्पेन हो गया, ये क्या है, ये फिर भी डेवलप्ड थे। स्पेन को चलो हटा दो, ठीक है, मतलब हटा दो क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अभी उसकी इकोनॉमी उतना अच्छा बेहतर परफॉर्म नहीं कर रही है। तो जैसे जर्मनी, फ्रांस, उस समय पे जब यूनाइटेड किंगडम भी उसका पार्ट था, तो ये जो देश के लोग थे ना वो क्या बोलते थे कि इन देशों को क्यों ला रहे हो european union में, ठीक है। तो एट टाइम्स क्या देखने को मिला, there are also reservations about including some new countries. और ऐसा क्यों कहा जाता था, क्योंकि यहां उतना लेवल ऑफ डेवलपमेंट नहीं है। अब लेकिन जब वो यूनियन का पार्ट बन जाएंगे, ठीक है, बॉर्डर्स फ्री कर दी जाएगी, तो अब क्या होगा, लोग उठ उठ के इधर आ जाएंगे, इधर माइग्रेट हो जाएंगे। इनफैक्ट आप देखोगे ना तो ब्रिटेन का एक्सिट करने के पीछे का कारण जो है, ठीक है, जो ब्रेक्सिट हुआ है, तो ब्रिटेन का एक्सिट करने का पीछे का कारण एक ये है कि ब्रिटेन में जो कह सकते हैं माइग्रेशन था, ठीक है, वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। यहां पे आप देखोगे तो इमिग्रेंट्स का जो आना था वो बहुत सोर अप हो गया। 1991 के हिसाब से देखोगे, 2011 में देखोगे तो 20 सालों में डबल हो गया रेट, जिस स्पीड से इमिग्रेंट्स आ आके बसते चले गए। और क्या होता था कि ब्रिटेन का जो डेवलपमेंट का लेवल था उस वो सफर कर रहा था ना कि उनका इतना डेवलपमेंट है इसीलिए वो अट्रैक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे पुल फैक्टर काम कर रहा है, और लोग उठ उठ के वहां आ जाते और वहां अनएम्प्लॉयमेंट और फिर वहां कह सकते हैं पॉपुलेशन सोर अप होना, ये सारी समस्याएं बढ़ रही थी। तो उसके चलते और भी मल्टीपल रीजंस थे, लेकिन उसी के चलते क्या है, यूनाइटेड किंगडम जो है एग्जिट कर जाता है, ठीक। तो ये तो कहानी हो गई किस चीज की, हमने देख लिया european union की, उससे एसोसिएटेड कुछ इश्यूज की। अब आगे अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इसे एक एक पार्ट पे अगर समझें तो European Union has economic, political and political and diplomatic and military influence. Power की अगर हम बात करें तो तीन डायमेंशंस पे आप देख सकते हो कि european union की इकोनॉमिक पावर है, पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक पावर है और मिलिट्री इन्फ्लुएंस भी है, ठीक है। कैसे, चलो वो समझते हैं। तो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस की अगर हम बात करें, ठीक, तो the European Union is the world's second biggest economy with a GDP of more than 17 trillion in 2016। 2016 का डेटा है, इस समय पे ब्रिटेन भी उसके साथ था, इस कारण इतनी बड़ी जीडीपी दिख रही है, ठीक है। लेकिन अगर आप देखोगे, देखो यूएस की इकोनॉमी अगर हम बात करते हैं तो कुछ आ, मैं आपको डेटा 2020 का लेके चलता हूं, ठीक है, 2020 का तो थोड़ा सा रिसेंट है तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अब 2020 में जो european union की इकोनॉमी है, जीडीपी साइज है, वो कितना है, 14 ट्रिलियन, ठीक है, 14 trillion US dollar, 14 trillion US dollar I guess इतना, तो ट्रिलियन का टी लगा देते हैं हम, नंबर जीरो लगाने बैठेंगे तो क्लास ही खत्म हो जाएगी हमारी, ठीक है। तो 14 ट्रिलियन ये 2020 का डेटा है, european union की जीडीपी है, ठीक है। आप बोलोगे सर 16 में ज्यादा थी, तो उस समय ब्रिटेन भी था उसका पार्ट का, ब्रिटेन एग्जिट कर गया ना, इसके लिए बता रहा हूं मैं। फिर क्या है, फिर अगर आगे देखोगे, ठीक है, फिर आगे देखोगे तो यूएस की जो इकोनॉमी है, तो यूएस की भी कुछ I guess 19 trillion के आसपास है, ठीक है, 1920 या फिर उसके आसपास ही है। तो इस तरह से क्या है कि अगर आप इकोनॉमिक पावर देखोगे european union की, तो ये जीडीपी बताया जा रहा है, ठीक है। तो the European Union is the world second biggest economy with a GDP of more than 17 14 जैसे समझना है trillion in 2016-20 जैसे समझना है आपको। Its currency the euro, its currency the euro. अब आप टेबल देखते हो ना, कभी कभी वो चार्ट रहता है कि इंडियन रुपी की वैल्यू किस उसके मतलब किस करेंसी के साथ कितनी है। मैं तो छोटा था न्यूज़पेपर में वही देखता था, बड़ा मजा आता था, देखते थे अच्छा कि काश मेरे पास कुवैती दिनार होता, मतलब तो इतने पैसे होते हैं, ठीक है, उस तरह से। तो वैसे आप देखोगे ना तो यूरो जो है, तो यूरो इज यूरो और इंडियन रुपीस की अगर आप वैल्यूएशन करोगे तो वो डॉलर से ज्यादा है, ठीक है। वो उसके पीछे एक अलग पूरा इकोनॉमिक फिर वो हो जाता है, हम उसमें नहीं घुसेंगे। बाकी यहाँ पे जो समझाने वाली चीज है वो क्या है, इट्स करेंसी यूरो, जो european union की कॉमन करेंसी है यूरो, ठीक है, यूरो ये वाला ऐसा वाला यूरो, ठीक है। तो euro can pose a threat to dominance of US dollar. तो यूएस डॉलर के बाद में जैसे देखोगे तो एक और मजबूत करेंसी यूरो है। Fine, its share of world trade is much larger than that of United States. देखो यूएस हेजेमनी को चैलेंज करा इसने, ठीक है। तो आप अगर समझेंगे तो वर्ल्ड ट्रेड जो होता है टोटल, तो वर्ल्ड ट्रेड में अगर आप इसका शेयर देखेंगे किसका, european union का, तो it is more than United States. United States से ज्यादा शेयर है european union का वर्ल्ड ट्रेड में, allowing it to be more assertive in trade disputes with US and China. तो चाहे चाइना हो चाहे यूएस हो, तो चाइना और यूएस को अगर एक तरह से डराना होता है तो european union डरा सकता है, बोलता है ये हमारा ट्रेड इतना है, ठीक है, तो हमसे तो सीधे ही चलना है, आप क्यों नहीं, तो हम आपको लॉस, इकोनॉमिक लॉस दे सकते हैं वैसे, ठीक है। तो असर्टिव पावर को इन्फ्लुएंस करता है अपना European Union. Its economic power gives its influence over closest neighbour as well as in Asia and Africa. तो अब क्या हो रहा है कि एशिया अफ्रीका जो है उन सबके भी ऊपर इन्फ्लुएंस रहता है, क्योंकि world trade world trade share जो है ना तो european union का बहुत ज्यादा है। तो उस कंटेक्स्ट में क्या, उस कंटेक्स्ट में ये दूसरे नेशंस के ऊपर भी, अफ्रीका के नेशंस हो गए, लैटिन अमेरिका की बात कर लो, एशियन नेशंस हो गए, तो उनके साथ में अच्छे अच्छे टर्म्स भी डेवलप कर सकता है और उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में उनके साथ मिलकर अलायंस बना सकता है। वो सारे पॉइंट्स यहाँ पे सब्सटेंटिएट हो सकते हैं, ठीक है। फिर क्या होता है, it also functions as an important bloc in international economic uh, organizations such as the World Trade Organization. अब World Trade Organization में क्या रहता है, World Trade Organization में ये एक एक यूरोपियन नेशंस जो है अकेले अकेले जाएंगे तो उतनी वैल्यू नहीं रहेगी, लेकिन european union जब अपने आप को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, तो क्या होती है उसकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है। तो it also function as an important bloc in international economic organization, ठीक है। तो international economic organisation, world trade जो है, तो अब क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड में सारी ट्रेड रिलेटेड इश्यूज रहते हैं और ट्रेड के मामले में अगर देखा जाए तो लार्जेस्ट शेयर जो है वर्ल्ड ट्रेड में european union का, तो दिखती बात है कि उसकी बार्गेनिंग पावर ज्यादा रहेगी। So this was the economic influence, ठीक है। अगर हम पढ़ रहे हैं कि हर सेंस में आप देखोगे economic, political and diplomatic, military influence ज्यादा है, तो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस हमें समझ में आई है। इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस के बाद में अगली चीज अगर हम देखें तो वो क्या है, political and diplomatic influence. Political and diplomatic influence की अगर हम बात करते हैं तो देखो political and diplomatic influence, two members of European Union, Britain and France, hold permanent seats on the UN Security Council. Britain जहां जहां आएगा तो इस चीज को ध्यान रखना कि अब ब्रिटेन एग्जिट कर गया है। बुक जो है पुरानी हमारे प्रिंटेड है, तो थोड़ा साबुन स्लो है, ठीक है, समझ लेना वहां पे। अब क्या है कि हम यूनाइटेड नेशन की बात करते हैं, ठीक है। यूनाइटेड नेशन की अगर हम बात करते हैं तो यूनाइटेड नेशन क्या है क्या नहीं है, इससे घबराना मत, क्योंकि आगे आने वाले चैप्टर में आप यूनाइटेड नेशन और अच्छे से पढ़ लोगे। अभी इतना समझते चलो। तो जैसे यूनाइटेड नेशन आप जानते हो कि सारे देशों का मिलकर जो समूह बना, तो इसे आप वर्ल्ड गवर्नमेंट की तरह भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो वो जो वर्ल्ड गवर्नमेंट है हमारी, तो उस वर्ल्ड गवर्नमेंट में क्या होता है कि वही हर हर कंट्री चाहेगा बार्गेनिंग पावर बढ़े। तो वैसे ही आप देखोगे ना तो european union की क्या बार्गेनिंग पावर है, तो वही बताया गया है कि टू मेंबर्स ऑफ ईयू, तो टू की जगह आप वन लिख सकते हो इसको, बुक में वो पुराना है, वन मेंबर ऑफ ईयू, ठीक है। ब्रिटेन हट चले गया है, तो फ्रांस जैसे, France hold permanent seat on the UN Security Council. अब ये परमानेंट सीट का कंसेप्ट समझो। मैंने क्या होता है कि यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड नेशंस में क्या है, यूनाइटेड नेशंस में जैसे देखोगे तो सिक्योरिटी काउंसिल होता है जो मेजर डिसीजन लेता है, वॉर वगैरह उन सारी चीजों से जुड़ा हुआ, सब पढ़ोगे आगे यूनाइटेड नेशंस वाले चैप्टर में, ठीक। तो उसमें जैसे जो परमानेंट मेंबर्स हैं, परमानेंट मेंबर्स कौन कौन से हैं, तो परमानेंट मेंबर जैसे अगर आप देखोगे तो यूएसए हो गया, ठीक है, यूएसए हो गया, ब्रिटेन हो गया, यूएसए ब्रिटेन के बाद में आप जैसे देखोगे रशिया हो गया, फ्रांस हो गया, रशिया हो गया, फ्रांस हो गया और चाइना हो गया। तो ये पांच मेंबर जो है, तो पहले जब ब्रिटेन बाहर नहीं निकला था तो पांच में से दो जो हैं, मतलब ब्रिटेन और फ्रांस, ये दोनों क्या है, दोनों european union के भी मेंबर थे। तो इस तरह से european union की यूनाइटेड नेशंस में भी दबदबा है, ठीक है, उसकी डिप्लोमेटिक पावर जो है ज्यादा है, ठीक है, ऐसे बताया जा रहा है। आज भी लेकिन कम नहीं है, तो आज एक मेंबर जो है european union का, जैसे फ्रांस है, तो फ्रांस किसका पार्ट है, सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर का पार्ट है। और परमानेंट के अलावा फिर नॉन परमानेंट मेंबर भी होते हैं दस। तो अब ये दस जो सीट रहती है ना नॉन परमानेंट मेंबर की सिक्योरिटी काउंसिल में, वो कैसे बांटी जाती है कि दस में से दो एशिया से आएंगे, तीन अफ्रीका से आएंगे, ठीक है, दो जो मेंबर स्टेट्स आएंगे वो लैटिन अमेरिका से आएंगे, एक ईस्टर्न यूरोप से आएगा और दो वेस्टर्न यूरोप से आएंगे। तो ईस्टर्न यूरोप के कुछ देश european union का पार्ट है, जैसे मैंने बताया आपको पोलैंड वगैरह, ठीक है, और वेस्टर्न यूरोप के भी देश सारे क्या है, european union का पार्ट है। तो इस तरह से सिक्योरिटी काउंसिल में देखो आप, एक परमानेंट और तीन जो है नॉन परमानेंट, तो बहुत सारे मेंबर्स जो होते हैं वो सिक्योरिटी काउंसिल के कहां देखने को मिलेंगे, मतलब european union के आपको सिक्योरिटी काउंसिल में देखने को मिल जाएंगे, परमानेंट और नॉन परमानेंट, ठीक। तो The EU includes several non-permanent member of the UN Security Council also. This enable the European Union to influence some uh, some US policies such as the current US position on Iran's nuclear program. अब ईरान और ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है ना, तो जैसे ईरान के ऊपर सैंक्शन लगाना यूएस के द्वारा, वो एक पूरा अलग हिस्ट्री का एस्पेक्ट है। लेकिन आप अगर यहाँ पे समझोगे तो जैसे वर्ल्ड के जो भी इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं उनको लेने में सिक्योरिटी काउंसिल का एक बड़ा रोल होता है। उस सिक्योरिटी काउंसिल में जैसे अगर आप देखोगे तो मैंने आपको बताया कि european union के मेंबर स्टेट्स हैं, उनका भी दबदबा है। तो इस तरह से क्या होता है कि ईयू जो होता है, european union जो होता है, तो EU can influence some of the US policies, ठीक है। तो यूनाइटेड स्टेट्स की जो पॉलिसी है, यूनाइटेड नेशंस की जो पॉलिसीज है, उन सारी पॉलिसीज को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है european union के द्वारा, ठीक है। फिर क्या है, Its use of diplomacy, economic investment and negotiations rather than coercion and military force has been effective as in the case of dialogue with China on human rights and environmental degradation. अब क्या है, आप देखोगे तो उसके पास में डिप्लोमेटिकली पावर है, ठीक है, उसके मेंबर जो है परमानेंट सीट रखते हैं, नॉन परमानेंट मेंबर की भी संख्या उसकी ज्यादा रहती है, डिप्लोमेसी है उसके पास, इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट, अब मैंने बताया ट्रेड जो है वर्ल्ड का सबसे ज्यादा जो ट्रेड में शेयर है वो european union का है, ठीक, एंड नेगोशिएशन, और उसके पास में नेगोशिएटिंग कैपेबिलिटी है, क्योंकि हर इंसान को ट्रेड करना, हर इंसान को अपने इंटरेस्ट को सोचना है, तो कोई भी देश उससे पंगा लेने से पहले सोचेगा european union से, ठीक है। और इन्हीं सारे एडवांटेजेस का फायदा उठाते हुए वो क्या करता है, वो एक तरह से अगर मान लो चाइना है, चाइना ह्यूमन राइट वायलेशन का काम कर रहा है, चाइना एनवायरमेंट डिग्रेडेशन का काम कर रहा है, तो चाइना को फटकार लगा सकता है, चाइना के, चाइना को मतलब प्रेशर क्रिएट कर सकता है। तो ये एडवांटेज है, ये एडवांटेज है किसका, european union के पास में अपनी उस पोजीशन का, ठीक है, इतने सारे मेंबर स्टेट्स का होने का। फाइन, ये, ये हमने क्या देख लिया, political and diplomatic influence of European Union. अब मिलिट्री इन्फ्लुएंस की भी अगर बात करें तो द european union, ठीक है, EU's combined armed force are the second largest in the world, which is the first largest armed force? You have to mention that in comment section, कहीं से भी ढूंढ के आपको अगर पता है तो बताना, ठीक है। फर्स्ट लार्जेस्ट कंबाइंड फोर्स किसकी है वो बताएंगे। सेकंड लार्जेस्ट अगर कंबाइंड फोर्स पूरे european union की देखा जाए, ठीक है, अगर कंट्री कंट्री जाओगे तो कंट्री अलग आ जाएगा, ठीक है। european union की अगर बात करोगे तो european union जो है, european union के पास में सेकंड लार्जेस्ट कंबाइंड फोर्सेज हैं, आर्म्ड फोर्सेज हैं, ठीक है। अब european union के जैसे आप आर्म्ड फोर्सेज देखोगे ना, तो अब ये देखो इस तरह से यूरोप, ये जर्मनी का सोल्जर है जैसे, तो जर्मनी का भी सोल्जर है लेकिन वो european union का सोल्जर भी है, तो ऐसे european union european union की कंबाइंड आर्म्ड फोर्सेस भी बनाई जाती है। Its total spending on defence is the second after USA. तो सारे देश की अपनी अपनी पर्सनल स्पेंडिंग जो उसको मिला दोगे तो european union की डिफेंस आ, कह सकते हैं स्पेंडिंग आ जाएगी, डिफेंस एक्सपेंडिचर आ जाएगा, तो it is second largest after USA, ठीक है। लेकिन यूएसए की जो हार्ड पावर है उसको तो कहीं चेक नहीं कर सकते हो आप, बहुत बड़ा अमाउंट है, ठीक है, वो हो गया। फिर क्या है, two, two European Union member states Britain and France also have, फिर वहां पे टू आ गया तो उसको समझ लेना, ठीक है। तो European members such as France also have nuclear arsenal of approximately 550 nuclear warhead. तो 550 दोनों का जोड़ के बताया है। अब न्यूक्लियर, जो न्यूक्लियर स्टेट्स हैं तो उन न्यूक्लियर स्टेट्स में भी जैसे अगर आप देखोगे तो France is the part of European Union right now, तो उसके फ्रांस के पास में क्या न्यूक्लियर वेपन है, तो उस तरह से मिलिट्री इन्फ्लुएंस भी अच्छी खासी है european union की। It is also the world's second most important source of space and communication technology. Space and communication technology की अगर हम बात करते हैं तो उसमें भी क्या है, सेकंड वर्ल्ड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है पूरा का पूरा european union मिला के। So these were the powers, these were the influences, these were the areas of influence of European Union. Political, economic, ठीक है, डिप्लोमेटिक, मिलिट्री, हर सेंस में आपको समझ में आ गई। अब अगर हम बात करें कि क्या european union भी मतलब एक तरह से देखो तो इतना पावरफुल है, इसके कोई चैलेंजेस नहीं है, चैलेंजेस रहते हैं। तो यहाँ क्या चैलेंजेस है वो समझो। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं चैलेंजेस टू european union की, तो as a super national organisation, ठीक है, supra national organisation, the European Union is able to intervene in economic, political and social arenas, ठीक है। तो वहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल एरेनास में इंटरवीन कर सकता है सुपर नेशनल ऑर्गेनाइजेशन की तरह वो। लेकिन but in many areas its member states have their own foreign relations and defence policies that are often at odds with each other. क्या होता है कि आप इकोनॉमिक पॉलिटिकल इंटीग्रेशन तो हो गया, मतलब इकोनॉमिक पॉलिटिकल सोशल एरियाज में तो आपने बहुत बेहतरीन तरीके से इंटीग्रेशन कर लिया सारे मेंबर स्टेट्स के बीच में, लेकिन कभी-कभी क्या है फॉरेन रिलेशंस की जब बात आती है ना, तो जर्मनी के फॉरेन रिलेशंस वो अपने अलग हिसाब से चलाएगा, ब्रिटेन के फॉरेन रिलेशंस वो अपने अपने अलग हिसाब से चलाएगा, तो इसके चलते कंफ्यूजन क्रिएट हो जाते हैं, ऑड्स मतलब दोनों अलग-अलग स्टैंड पे खड़े हो जाते हैं। एग्जाम्पल है तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है देखो, तो Britain prime minister Tony Blair, ठीक है, टोनी ब्लेयर का प्राइम मिनिस्टर थे जब इराक इन्वेजन हुआ। इराक इन्वेजन कब हुआ पढ़ के आए हो 2003 में। कनेक्ट करो, देखो बिना कनेक्शन के अगर पढ़ोगे ना तो बिल्कुल मजा नहीं आएगा, और कनेक्ट करके पढ़ोगे तो बोलोगे लाजवाब सब्जेक्ट है ये, ठीक है। तो अब जैसे आपने पढ़ा इराक इन्वेजन हुआ, तो इराक इन्वेजन के टाइम में क्या होता है कि ब्रिटेन जो था ना, तो कंबाइंड फोर्सेस उतरी थी, मैंने आपको बताया था, ठीक है। इराक इन्वेजन जो हुआ था तो उसे क्या नाम दिया गया, coalition of willing, coalition of willing. तो ये कोलिजन ऑफ विलिंग जो उतरा था किस चीज को, टेररिज्म को खत्म करने के लिए, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन ढूंढने के लिए सद्दाम हुसैन को पलटाया था इन्होंने, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड में क्या ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर टोनी ब्लेयर ने तो साथ दिया अमेरिका का, ठीक है, अमेरिका बुश और टोनी ब्लेयर की दोस्ती थी तो उन्होंने कंबाइंड फोर्सेस उतारी, लेकिन वहीं पे आप देखोगे और इसके साथ साथ कुछ यूरोपियन मेंबर भी गए, ठीक है, लेकिन वहीं पे आप देखोगे तो ये जो कोलिजन ऑफ विलिंग था तो उसमें जर्मनी और France oppose the America's policy, ठीक है, अमेरिकन पॉलिसी को अपोज किया जर्मनी और फ्रांस, लेकिन फिर भी क्या होता है ब्रिटेन ने सपोर्ट किया। तो इस तरह से european union के जो मेंबर स्टेट्स थे ना, तो वो क्या है एट टाइम्स फॉरेन रिलेशंस और डिफेंस पॉलिसीज पे आमने सामने भी हो जाते थे, अपोजिट स्टैंड भी ले लेते तो ले लेते हैं। और आ, मतलब ये तो एक इंस्टांस है, ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, ठीक है। तो this is one of the challenge of European Union, ठीक, ये एक चैलेंज हो गया। अब इसके बाद में अगर हम आगे बात करते हैं तो ये मैंने आपको बताया कि जो कोलिजन ऑफ विलिंग उतरा था तो उसमें यूएसए, ब्रिटेन, ये कुछ european union के भी नेशंस थे, ये सब मिलके कहाँ उतर जाते हैं, इराक में उतर जाते हैं। अब बोलोगे सर अफगानिस्तान भी गया था क्या, तो अफगानिस्तान भी गया था। अफगानिस्तान का जो नदर्न कह सकते हैं पार्ट था, उसमें से जो, जो लोग टेररिज्म से लड़ने के लिए विलिंग थे ना, वो लोग गए थे, ठीक है, ये हो गया। There is also a deep seated Euroscepticism in some part of Europe about EU's integrationist agenda, ठीक है, ये चीज भी समझो। देखो european union का क्या है, इंटीग्रेशन करवा लो सबका, ठीक है, तो ये जो इंटीग्रेशनिस्ट एजेंडा है ना, इसके इससे जुड़ा हुआ क्या है, कुछ कंट्रीज के मन में स्पेक्टिसिज्म भी है, ठीक है। स्पेक्टिसिज्म मतलब क्या होता है, डाउटफुल। तो यूरो स्पेक्टिसिज्म मतलब क्या है कि ये european union जो बनाई जा रही है इसमें यूरो का जो डोमिनेशन होने वाला है, ठीक है, यूरो को आप कॉमन करेंसी बना दोगे, इसको लेकर भी क्या स्पेक्टिसिज्म है। लोगों को ऐसा लगता है क्या कि इससे शायद कह सकते हैं कि जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं european union में सभी प्रकार की, मैंने बताया, अब जैसे ग्रीस है, ग्रीस की स्थिति पतली है बहुत ज़्यादा, पोर्टुगल, स्पेन, इनकी अगर हम बात करें तो इनकी स्थिति, इकोनॉमिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं है जितनी फ्रांस, जर्मनी, स्वीडन स्वीडन की है, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, उसके चलते कुछ नेशंस जो है वो वो क्या करते हैं, इसको यूरोस्पेक्टिसिज्म के पर्सपेक्टिव से भी देखते हैं कि ये जो european union का इंटीग्रेशनिस्ट एजेंडा है ये कहीं ना कहीं क्या है, घातक भी साबित हो सकता है, डाउटफुल है उस चीज को लेकर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इंस्टेंसेस बताता हूं, दस for example Britain's former prime minister Margaret, ठीक है, Margaret Thatcher kept the UK out of European market. United Kingdom की अगर हम बात करते हैं तो यूनाइटेड किंगडम पार्ट बन गया था I guess शायद ईयर देख लेना 1972 के आसपास, ठीक है, 72 परफेक्ट था। तो लेकिन अब मार्गरेट थैचर जो प्राइम मिनिस्टर रहती है तो ये किस टाइम पीरियड में रहती है, नाइनटी एटीज़ के बाद में प्राइम मिनिस्टर रहती है, ठीक है, एटीज़ के बाद में प्राइम मिनिस्टर जो रहती है मार्गरेट थैचर, तो she was not willing, ठीक है, और इनका देखो बहुत बड़ा नाम है थैचरिज्म, अगर आप पढ़ोगे तो इकोनॉमिक्स में क्या है, एक मतलब इकोनॉमिक्स में आपको एक पूरा का पूरा फिलोसॉफी समझ में आएगा थैचरिज्म जो है, ठीक है, मार्केट इकोनॉमी की बात करती है वो सारी चीजें। तो she was not willing to join the European market, ठीक है, she was having an opinion that Britain should be kept out of the UK should be kept out of the European market, European market से बाहर रखा जाए, फाइन। तो वही यूरो यूरो स्पेक्टिसिज्म की जो बात करते हैं, अब आप देखोगे तो यूरो को इन्होंने अडॉप्ट नहीं किया, इधर पाउंड चलता है ब्रिटेन में, वैसे ही और भी देश थे। तो Denmark and Sweden have resisted resisted to Maastricht treaty and the adoption of euro. Maastricht शायद हमने यहाँ एच लिख दिया था स्टार्टिंग में, ठीक है। तो ये अगर आप देखोगे तो डेनमार्क और स्वीडन जो है, डेनमार्क और स्वीडन देखोगे तो ये रहा डेनमार्क और ये रहा स्वीडन, किधर गया ये देखो, ये डेनमार्क है आपका, ठीक है, ये स्वीडन है। तो they were not happy with the Maastricht treaty, ठीक है, मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी ऑफ 1922 मतलब जिसने european union को स्टैब्लिश किया है। अब मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी ऑफ 1992 जो है, तो मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी ऑफ 1992 एक और चीज बोलती थी क्या, कि यूरो को अडॉप्ट कर दिया जाए कॉमन करेंसी की तरह। अब इन्होंने रजिस्ट भी किया है, तो आप आज भी देखोगे तो मैंने बताया ना कि सारे देशों में यूरोजोन नहीं है। यूरोजोन मतलब क्या है कि जहां पे यूरो करेंसी चल रही हो। आप यूरोप घूमने जाओगे, यूरो सोचोगे कि यूरो से मैं डेनमार्क में भी चले जाऊंगा, तो डेनमार्क में यूरो नहीं चलता है, वहां क्या है तो डेनिश क्रोना चलता है, ठीक है, स्वीडिश क्रोना चलता है स्वीडन में, तो उनकी अलग करेंसी है, ठीक है, उनकी अलग करेंसी है। तो इस तरह से एक चैलेंज ये भी है कि there is deep seated euro scepticism, ठीक है, यूरो स्पेक्टिसिज्म आपको देखने को मिल जाएगा। ये ये सारी कहानी थी। कुछ चैलेंजेस के दो पार्ट पढ़ लिया हमने, ठीक है, चैलेंजेस के दो पार्ट हमने क्या देख लिया कि एट टाइम्स फॉरेन पॉलिसीज पे लोग रेडी नहीं होते हैं और उसी के साथ साथ में यूरोस्पेक्टिसिज्म भी है मेंबर स्टेट्स के बीच में ही है। तो this limits the ability of European Union to act in matters of foreign relation and defence. तो फॉरेन रिलेशंस, डिफेंस जो है, इन मैटर्स में क्या है कि उतनी आपको देख सकते हैं कि तालमेल नहीं देखने को मिलेगा। बाकी no doubt, no doubt world में सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल जो है किसी ऑर्गेनाइजेशन का, सुपर नेशनल ऑर्गेनाइजेशन का बनाने का, कि हाँ जहां पे स्टेट्स ने अपनी सॉवरेनिटी धीरे धीरे छोड़ी हो, चाहे वो डिफेंस की बात हो, चाहे वो वीजा की बात हो, ओपन बॉर्डर कर देना, ठीक है, तो वो वर्ल्ड का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है european union. और european union नो डाउट एक पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन के फॉर्म में निकल के आता है, एक अल्टरनेटिव सेंटर ऑफ पावर के फॉर्म में निकल के आता है। बाकी उसके सामने जो आप दूसरे पढ़ोगे, जैसे आसियान के बारे में पढ़ोगे तो आसियान यूरोप की तरह इतना इंटीग्रेटेड नहीं है, european union की तरह इतना इंटीग्रेटेड नहीं है, ठीक है। सार्क की बात करोगे, सार्क तो ऑर्गेनाइजेशन कम, लड़ाकू ज्यादा हो गए हैं, ठीक है। तो सार्क में क्योंकि इंडिया पाकिस्तान दोनों है ना एक साथ सार्क में, वो भी पढ़ेंगे हम अभी सारी चीजें। फिर आप ब्रिक्स नेशन की अगर बात करते हो, ब्रिक्स वगैरह की, तो ब्रिक्स समिट जो होते हैं तो उसमें भी क्या है, वो अब इन्फेंट है, अभी इतना ज्यादा मजबूत नहीं है, क्वाड वगैरह बनाए जा रहे हैं, लेकिन european union की जो सक्सेस है वो अनपैरेलल है, नो डाउट, ठीक है। कोऑर्डिनेशन की अगर हम बात करें तो, and as a an organisation as a alternative centre of power, तो वो भी क्या है, एक परफेक्ट एग्जांपल है, या फिर कह सकते हैं एक परफेक्ट ऑर्गेनाइजेशन है जो यूएस हेजेमनी को चैलेंज कर सकता है, ठीक है। European Union is in position, fine. एक कार्टून है, इसको देखो तो cartoon appeared in 2003 when the European Union's initiative to draft a common constitution failed. European Union ने प्रयास किया कि कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाए, लेकिन दी इनिशिएटिव्स वर फेल्ड। क्यों? क्योंकि बताया ना यूरोस्केप्टिसिज्म को लेके कुछ स्टेट्स जो हैं दे वर नॉट विलिंग, तो उसको कार्टून के फॉर्म में क्या किया गया, डिस्क्राइब किया गया। ये जो शिप बताइए वो क्या बताइए, तो टाइटैनिक के रूप में दर्शाया गया है। तो क्वेश्चन यही पूछा है, why does the cartoonist use the image of ship Titanic to represent the EU. तो टाइटैनिक का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि कार्टूनिस्ट को यह लगा था कि अब ये कॉमन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना, इसका मतलब क्या है, डूब जाएगा european union. लेकिन अल्टीमेटली it survived, it survived और लंबे समय तक सर्वाइव करता रहा। ट्वेंटी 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 में जब एग्जिट मारा किसने, ब्रिटेन ने, तो उस समय पे कुछ लोगों को लगा, ठीक है, इकोनॉमिस्ट को लगा, एक्सपर्ट्स को लगा कि european union खत्म, लेकिन ऐसा नहीं है। european union अभी भी जैसे आप देखोगे तो एक हेल्दी वर्किंग इंस्टीट्यूशन की तरह, एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम कर रहा है, ठीक है। So this was all about European Union. European Union बड़ा सा टॉपिक था, लेकिन I hope कि आपको सारी चीजें समझ में आई है, बहुत कुछ पढ़ लिया आपने। अब इसमें एक मेजर पार्ट बचा है जो थोड़ा सा कह सकते हैं फैक्ट्स वाला है, वो क्या है, आप Next Video में टाइमलाइन ऑफ यूरोपियन इंटीग्रेशन पढ़ोगे, जिसमें बताया ना कि कैसे इकोनॉमिक कॉपरेशन से धीरे धीरे करते करते क्या उन्होंने बना लिया, एक पूरा पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बना लिया। तो वो टाइमलाइन जो है हम Next Video में पढ़ने वाले हैं, टाइमलाइन हम Next Video में पढ़ेंगे, तो उससे आपको फैक्ट्स मिल जाएंगे, खास करके जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप लोगों के लिए मसाला मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो Magnet Brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। ये सारे वीडियो लेक्चर्स यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, और यही वीडियो लेक्चर्स जो है आपको अगर अरेंज फॉर्मेट में सारा सब कुछ चाहिए तो आप वेबसाइट को भी चेक कर सकते हैं। करना क्या है, सिंपल सा magnet brains सर्च करना है, आपके सामने वेबसाइट खुलेगी। वेबसाइट में आपकी जो क्लास है आपको क्लास सेलेक्ट करना है। क्लास सेलेक्ट करते से आपके सामने वो उस क्लास के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, सारे सब्जेक्ट्स लगभग, तो वो सारे सब्जेक्ट्स आपके सामने आएंगे। उन सब्जेक्ट्स में से आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना है उसे सेलेक्ट करो, ठीक है। उस सब्जेक्ट के जो चैप्टर्स हैं, टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स हैं, इस तरह से वो अरेंज्ड होंगे। और जो टॉपिक पढ़ना है, जो चैप्टर पढ़ना है उसे सेलेक्ट करो, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करो, ठीक है। और ये सिर्फ class 12th के लिए नहीं है, किंडरगार्टन से class 12th तक सभी क्लासेस के लिए आप इस अप्रोच को फॉलो कर सकते हैं, Magnet Brains के ऊपर विश्वास कर सकते हैं। जी हाँ, मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के साथ, जो है timeline of the integration of European Union. See you there, thank you, thank you very much.